हेलो दोस्तों, गवर्मेंट डिफेंस PSU, भारत डाइनामिक्स के बारे में वीडियों में बात करेंगे, जहां पर इंटरिम डिविडेंट का अनॉंसमेंट हुआ है, और साथ साथ में स्टॉक स्प्लिट भी फ्यूचर में होने जा रहा है, इन दोनों को डिस्कॉस करेंगे, और भारत डाइनामिक्स का डीटेल बिजनस रिव्यू भी हम करने वाले हैं, सबसे पहले डिविडेंट को देख लेते हैं, 8.85 पैसे का डिविडेंट हो रहा है VDL की तरफ से, और 2nd April record date होगी इस डिविडेंट के लिए, और जो payment है eligible investors को April 18 या उससे पहले हो जाएगा, ड एक डिविडेंट इसी समय में आता है, February, March इसी समय में, जैसे लास्ट यर में देखे, 8.15 पैसे का डिविडेंट आया था, तो उसी को यह अगर हम इस सल compare करे तो, 8.85 थोड़ा ज्यादा डिविडेंट आया है, और फिर जो दूसरा डिविडेंट आ रहा है, वो 30 पैसा, तो 9.35 पैसा जो था लास्ट यर का डिविडेंट था, वैसा ही आप देखेंगे, उससे एक साल पहले भी कुछ ऐसा ही था, दो बर डिविडेंट आया था, February में और सप्टेंबर में, 8.30 पैसे का टोटल डिविडेंट था, इस बार इंटरिम डिविडेंट ही ज्य साल 30 परसंट रहा है, कुछ साल 48-50 परसंट से उपर रहा है, तो देखेंगे, फाइनल डिविडेंट किस परिके से आ रहा है, तो यह डिविडेंट का जो नमबर है, 8 रुपीज 85 पैसा, 2 अप्रिल और पेमेंट अप्रिल 18 या उससे पहले दोस्तों, नेक्स्ट है, स्टॉ फेस वैल्यू कितना है, 10 का है, ठीक है, अब यह जो फेस वैल्यू 10 है, वो 5 हो जाएगी, अब इसका मतलब क्या है, सिंपल में, सोच लिजी आपके पास 1 शेर है, तो 2 हो जाएंगे, for example, आपके पास 30 शेर है, तो वो टोटल कितना शेर हो जाएगा, 60 शेर हो जाएगा, ठी रेकॉर्ड डेट, यह जो मैं वीडियो बना रहा हूं, अभी तक आई नहीं है, यह ध्यान में रखना है, यहाँ पर हमको एक्स डेट को देखना है, जो एक्स डेट रहेगी, उस दिन शेर प्राइस एडजस्ट हो जाएगा, और एडजस्ट कैसा हो जाएगा, जो भी उस रहता है, तो 750 में उपन होगा, अब समझ रहा है, यह एडजस्मेंट कब होगा, एक्स डिविडेट के दिन, और वो हमको अभी तक पता नहीं है, लेकिन आने वाले दिनों में इन्फॉर्मेशन आईगी, हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे, अब स्टॉक स्प्लिट पर पड़ा ज्यादा लग सकता है, लेकिन कम भाव हो जाएगा, तो क्या बहुत सारे और भी इन्वेस्टर्स यहां इन्वेस्ट कर सकता है, पहली चीज वो, दूसरी चीज है, कम भाव होगा, तो लिक्विडिटी जो है, जो कंपनी के हिसाब से, कि उनका इसा लगता है, कि ल अब important चीज, कि stock split एक event हो रही है, जैसे BDL में stock split में खाली share price थोड़ा सा नीचे जाएगा, लेकिन कोई fundamentals change नहीं हो रहे है, ठीक है, बहुत लोग को साथ ऐसा लग सकता है, कि share price कम हो गया है, तो company बहुत सस्ते में मिल गई है, intrinsically जो है, उसकी value कम हो गई है, नहीं, ऐसा न fundamental महंगा भी हो, ठीक है, तो वो intrinsic value है, उसके लिए हम price to earning, price to book, या EV by EBITDA, इन सब ratios और बाकी सब ratios को हम लोग देखते है, ठीक है, तो fundamental कोई change नहीं है, share price नीचे जाएगा, अब उसका मतलब ये भी नहीं है, कि stock जो है intrinsically, मतलब valuation के हिसाब से सस्ता हुआ है, ऐसा भी नहीं है दोस्तों, ठीक है, यहाँ सिर्फ एक adjustment हुआ है, जहाँ पर share price यहाँ पर कम हो जा रहा है, और जो face value है, वो 10 की 5 हो जा रही है, यह ध्यान में रखना है, दोस्तों, जैसे details हाएंगी हमारे telegram group map को में बता दूँगा, अब बात करेंगे BDL के latest business के बारे में, business में हम जाएं बहुत सारे valuations को भी check करेंगे दोस्तों, उसे पहले एक important सूचना, आप हमारा telegram learning group को join कर सकते हैं, जहाँ पर अलग-अलग business analysis, passive income, mutual funds, dividend, personal finance related pure content आते रहते हैं, knowledgeable document share करता रहता हूँ, आप इस group में जा सकते है, 4300 से बड़ी की community है, यह telegram group में, मुझे उमीद है, आपको value जर delivery करने वाले हैं, और आत्म निरबर भारत में एक key theme है, market cap 30,000 करोड के आसपास है, आप small cap company मान सकते है, P.E. ratio 63.9, मतलब company सोच लिए, एक रुपिया कमा रही है, तो market 64 times valuation देने के लिए ready है, अब P.E. जो median है, वो 22 है, यही चीज़ में बता रहा था, कि historical level से company सस्ती नहीं है ठीक है, यह चाहिए stock split हो, नहीं हो, यह चीज़ ध्यान में रखनी, historically market ने उनको 22 का P.E. दिया है, कि मतलब आप एक रुपिया profit कर रहा है, market 22 times valuation देगा, लेकिन आप ने भी देखा होगा, last one year में जो PSU है, चाहिए वो defense PSU हो, या railway PSU हो, और फिर बहुत सारे PSU, उनका valuation थो बोल सकते है, debt-free company है, जो की एक और positive है, जब हम भारत dynamics की बात कर रहे है, अब जो defense company है, तो order book status बहुत ही important हो जाता है, January का number है 20,000 करोड के आसपास, चुकि 20,000 करोड है, तो जो last year का किस तरीके का यह देखिए, last year का revenue था, लगभग 2500 करोड के आसपास, तो उनके पास आप म इस साल भी देखेंगे, 9 महिनों का भी जो revenue है, थोड़ा कम ही देखने को मिल रहा है, अब वही quarter 4 में देखना है, कि वो last year का number है, जो 2489 करोड, उसको बीट करता है या नहीं करता है, in fact, March 2019 में जो उनका revenue था, वो revenue अभी भी आया, नहीं है, यहाँ पर EBITDA margin जो है, जिस पर ह हमारा focus रहता है, हमारे channel में हम बहुत देखते है, margins actually में last year में कम हुए है, जो raw material के price impact हुए थे, तो projects थोड़ा सा धीमा चले थे, फिर उसके साथ साथ में, जो margins है, impact आया था, mostly यह raw material के price बढ़ने के करण, इस साल कम raw material का target नहीं दिख रहा है, अब देखते हैं किस तरीके स company का performance जाता है, profit देखेंगे, अच्छा ही हुआ है, इस बार, financial year 23 के comparison में अगर हम देखेंगे, यह 9 मैनों में अभी strong profit हमको देखने को मिला है, जब हम भारत dynamics की बात कर रहा है, अब overall देखने का रहेगा, quarter 4 में किस तरीके का, यहाँ पर result आ रहा है, yes, risk भी हमको देखना है, यहाँ पर बहुत dependent है, government के उपर, government की क्या policy है, defense के उपर, क्योंकि defense आत्मनिरभर भारत पर बहुत कुछ अभी focus हो रहा है, तो भारत dynamics को ज़्यादा order मिल रहा है, लेकिन order execution भी देखना है, कि वो order execution समय पर कर पाए, नए orders उनको मिलते रहे, यह ज़्यादा important है, बाकि historical level से जो अगर हम खाली PE ratio देखें, तो महिंगा देखने को मिल रहा है, BDL का जो company है, आपके क्या views है, आपको क्या लगता है, कि उनका क्या profits है, double हो जाएंगे आने वाले 3-4 साल में, आपके views जरूर बताएगा, comment section में, आपके समय के लिए बहुत बहुत धने वाद, thank you, दोस्त और कर दो